सो हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार आप सभी का Nursing Education के इस यूट्यूब चैनल पर मैं एच आर चौधरी आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक और न्यू CHO vacancies को लेकर दीपावली के इस पावन पर्व पर बहुत बड़ी खुशखबरी आपके लिए लेकर आए हैं। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए जल्दी से, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है जिन लोगों ने तो सब्सक्राइब भी कीजिए। साथ ही साथ अपने यार दोस्तों के साथ इस चैनल को और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आपको हमेशा हम हर एक तरह की नर्सिंग की जो वीडियोस वैकेंसीज होती है वो समय समय पर आपको अवेलेबल करवाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की बहुत शानदार वैकेंसीज निकल कर आ चुकी है। इसकी जो कंप्लीट डिटेल है दोस्तों आ चुकी है। नेशनल हेल्थ मिशन के तहत mid level health provider M L H P, जिसको CHO बोलते हैं, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के पदों पर भर्ती की जाने हेतु कंप्लीट डिटेल आ चुकी है। यहाँ पर दो आप देख सकते हैं दोस्तों, और कितनी जो सैलरी मिलेगी, कौन-कौन apply कर सकते हैं, कैसे apply करना, ये पूरी जानकारी वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो एंड तक देखना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन एनएचएम के द्वारा यूके उत्तराखंड के अंदर वैकेंसीज दोस्तों निकली है, जिसमें दोस्तों एग्ज़ाम और आवेदन करने की तिथि के बारे में सबसे पहले आप बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले ऑनलाइन आवेदन करने की जो स्टार्टिंग डेट है वो बीस दस दो हज़ार बाईस है, मतलब आज बाईस तारीख है और दो दिन पहले से इसके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। और लास्ट डेट है वो बारह ग्यारह, मतलब एक महीना आपके पास, सॉरी बीस, और आपके पास बीस दिन का समय दे रखा है। बारह ग्यारह दो हज़ार बाईस को शाम को तीन बजे तक अपना आवेदन कर सकते हैं, शुल्क जमा करवा सकते हैं। और विभाग की वेबसाइट से प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की अंतिम तिथि रहेगी तेरह ग्यारह दो हज़ार बाईस को। लिखित परीक्षा की तिथि रहने वाली है बीस ग्यारह दो हज़ार बाईस को। बीस तारीख को आपका एग्जाम होने वाला है। परिणाम आपको विश्वविद्यालय की वेबसाइट के द्वारा अलग से जारी किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर दोस्तों इन्होंने बताया है कि हेमवती नंदन बहुगुणा उत्तराखंड चिकित्सा शिक्षा विश्वविद्यालय द्वारा लिखित परीक्षा आयोजन कर मेरिट सूची राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन एनएचएम को उपलब्ध करवा दी जाए कराने तक सीमित होगा। एमएलएसपी CHO के पदों की संख्या और काउंसलिंग के समय प्रदर्शित की जाएगी। तो अभी तक दोस्तों जो पोस्ट है उनकी संख्या है वो अभी तक जो इन्होंने डिक्लेयर नहीं की है। तो दोस्तों इसमें हम देखेंगे CHO के लिए जो प्रवेश लिखित परीक्षा होगी उसमें जो शैक्षणिक योग्यता क्या होगी। सबसे पहले देखेंगे तो अभ्यर्थी है वो भारत का नागरिक होना चाहिए, मतलब इंडिया का candidate apply कर सकता है। अब योग्यता के बारे में देख सकते हैं, सकते हैं तो यहाँ पर राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तराखंड के अंतर्गत mid level health provider community health officer की नियुक्ति की जानी है। Mid level health provider community health officer की शैक्षणिक योग्यता Bsc nursing और पोस्ट Bsc nursing होने वाली है। तो आप देख सकते हैं जिन्होंने candidate ने Bsc nursing या फिर पोस्ट बेसिक Bsc nursing या Gnm की है और उसके साथ में कहीं से भी किसी भी स्टेट से आपने यदि B P C C S जो C S C C S होता है, यदि वो साथ में कर रखा है तो आप यहाँ पर apply कर सकते हैं। इसके अलावा जिन्होंने Bsc nursing और G N sorry post basic B S C nursing की है और उन उसके साथ इंटीग्रेटेड यदि सी सी एस कर रखा है तो भी apply कर सकते हैं। All india candidate apply कर सकते हैं, सारे apply करें। और इसकी जो आयु सीमा है वो 21 वर्ष न्यूनतम 1/1/2022 को पूर्ण होनी चाहिए और अधिकतम 42 मतलब 42 साल तक के कैंडिडेट apply कर सकते हैं। और चरित्र के अलावा इसमें सारे स्वच्छता पंजीकरण शुल्क है वो आपका पाँच सौ रुपये रहने वाला है, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया है वो आपको मैंने बता दिया किस तरीके से कब तक apply करना है। लिखित परीक्षा के जो है सौ परसेंट होंगे ए बी सी डी, जिसमें विकल्प होने वाले हैं, दो घंटे समय मिलेगा, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से पूरे इसमें इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, मैं अपने Telegram Channel पर आपको डाल दूंगा। टेलीग्राम का लिंक भी हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है ताकि पूरी जानकारी टेलीग्राम के द्वारा आप प्राप्त कर सकते हैं। देहरादून परीक्षा केंद्र है इसका एग्जाम का, श्रीनगर है, हल्द्वानी है और अल्मोड़ा है, यहाँ पर आपका एग्जाम होने वाला है, ठीक है। बाकी जो भी इन्फॉर्मेशन है दोस्तों टेलीग्राम पर ये पीडीएफ डाल दी जाएगी, जल्दी से जाइए और टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा। लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए सभी फ्रेंड्स स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Thank you so much.